हेलो फ्रेंड मैरा किस रोसन लेर्न टेक टू टेक चैनल से और यह मेरा C++ प्रोग्रामिंग पर नेक्स्ट वीडियो है जिसमें आज हम लोग देखेंगे इफ स्टेटमेंट और इफ एल्स स्टेटमेंट से रिलेटेड कुछ प्रोग्राम्स और उसको पूरा डीटेल में हम समझते हैं हलंकि इससे पहले जो है जितने भी डिसीजन मेकिन स्टेटमेंट से उसका वीडियो मैं अल्रेडी बना चुका हूँ आप लोग को सबसे पहले उसको देख लें कि कितने तरह के डिसीजन मेकिन स्टेटमेंट होता है लिखते हैं यहां पर मैं आपके सामने प्रोग्राम इसलिए लिखता हूँ ताकि आपको समझ में आया कि प्रोग्राम लिखने से पहले हम कैसे सोचते हैं कैसे स्टार्ट करते हैं और प्रोग्राम में किस तरीके से लाजिक डेबलब करते हैं उसके बाद हम लिखते हैं इंट कहा होगा उसका implementation हम कहा करेंगे तो अगर हम सबसे पहले normally if statement की बारे में देखे तो उसका utilize हम कहा कर सकते हैं तो मैं आपको example देता हूँ कि मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि एक number लूँगा एक मैं number लूँगा और वहाँ पर मैं क्या करूँगा कि उस number को input लेता हूँ मैं पहले उसके लिए मैं बाकायदा जो है enter the number message देता हूँ ठीक है कि आप जो है number input की ही है और उसके बाद obviously input statement देते हैं अब हम चाहते क्या है कि अगर यह number user negative में डालता है अगर positive डालता है तब तो agitive display हो जाएगा पर अगर negative डालता है तो वो positive में change होगा तब जाके display होगा अब यहाँ पर क्या करना है यहाँ पर आपको क्या लगता है कि यहाँ पर केवल आपको एक ही condition check करना है कि नम अगर less than zero है इसका मतलब अगर number negative है number negative है तो number negative है तब आप क्या करना चाहते हैं उस number को positive करना चाहते हैं ठीक है बट अगर number already positive है तो आप कुछ नहीं करना चाहते हैं इसका मतलब यहाँ पर कोई other statement नहीं होगा उसके बाद आप क्या करेंगे कि see out और यहाँ पर हम simply कर देंगे num equal to और यहाँ पर हम display कर देंगे num तो यहाँ पर आपने देखा if statement का क्या logic है या if statement को हम कैसे use करते हैं हमने number लिया उस number को हमने input लिया और यहाँ पर हम बोल रहे हैं अगर number negative है अगर number less than 0 है तब हम उसको positive करेंगे अगर number less than 0 है तो क्या होगा negative होगा तो negative क्या आगए अगर हम negative लगा देंगे तो क्या हो जाएगा positive हो जाएगा पर अगर suppose that user already positive input करता है, तो simply ये if statement false हो जाएगा, simply जो है आपका output आजाएगा, मतलब ये output statement तो हर आलत में display होगा, चाहे आपका ये condition true हो, चाहे false हो, पर ये condition true तब ही होगा जब आपका number negative है, तो आपने देखा किस तरीके से जो है आप इसको if statement को utilize कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैं build कर रहा हूँ, तो हमारा program build हो चुका है, कोई भी error नहीं है, कोई भी warning नहीं है, मैं इसे run करता हूँ, तो देखें, यहाँ पर ये पूछ रहा है, enter the number, मैंने डाला 45, ये 45 display कर दिया, ठीक है, क्योंकि 45 जो है less than 0 नहीं है, ये direct 45 display कर दिया, मैं इसे फिर दुबारा run करता हूँ, अब मैं लिखता हूँ, minus 90, तो क्या करेगा, ये negative को positive बना देगा, अभी num equal to क्या दिखला रहा है, ये 90 दिखला रहा है, तो यहाँ पर मैंने क्या किया, कि negative को ये positive कर दे रहा है, और positive को agitives रख रहा है, तो इसके लिए हम क्या statement यूज़ कर रहे है, यहाँ पर if else की जरुवत नहीं है, यहाँ पर else की जरुवत नहीं है, क्योंकि number positive होने पर आपको कुछ नहीं करना है, क्योंब आपको negative होने पर उसको positive कर देना है, तो this is the application of if statement, अब मैं आपको एक application दिखाता हूँ, if else दोनों का, कि if or else दोनों का कैसे यूज़ करेंगे, तो if else दोनों को यूज़ करने के लिए, सबसे आसान जो है, example है, even odd check करना, ठीक है, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ, num mod 2, अगर equal to, equal to 0 है, तो मैं यहाँ पर बोलता हूँ, see out, कि number is even, क्योंकि अगर पूरा divide हो जाता है, modulus 0 आ जाता है, तो इसका मतलब क्या है, कि number हमारा क्या है, even, और हमको पता है, कि अगर कोई number even नहीं होता है, तो फिर दूसरा option क्या होता है, कि वो number odd होता है, मतलब हर number क्या होता है, या तो even होता है, या फिर odd होता है, इसका मतलब यह है, कि अगर एक बार आपने even चेक कर लिया, तो आपको odd चेक करने की जरूवत नहीं है, ठीक है, तो उस number को आपने modulus किया 2 से, तो यहाँ पर क्या आता है, अगर reminder 0 आया, इसका मतलब क्या है, वो number 2 से divide हो जा रहा है, और 2 से divide हो जा रहा है, इसका मतलब वो number क्या है, even है, और अगर even नहीं है, अगर 2 से divide नहीं हो रहा है, तो obviously वो number क्या है, odd है, तो इसका मतलब else part में, हम वो statement लिखेंगे, जो इसके false होने पे हमें करना है ठीक है जैसे even odd जैसे मैं आपको बोल रहा हूँ कि चेक कीजिए कि number composite है या फिर prime है तो obviously या हर number या तो composite होता है या prime होता है ठीक है तो किसी के भी किसी भी ऐसा condition है जहां पर केवल और केवल दो option है ये true होने पे ये होगा और false होने पे ये इसमें हम यूज करते है इफ-ईल्स तो इफ में जो condition देते है अगर ये true होता है तो ये true part मतलब यह जो number यी जी बेन लिखा हुआ ये इसका true part है और जो number य जो और लिखा हुआ इसका false part है तो else में जो भी आता है वो इसका false part होता है तो इस तरह से आप क्या कर सकते है इफ प्रोग्राम बिल्ड हो गया, कोई error नहीं है, कोई warning नहीं है, मैं इसे run करता हूँ, मैंने डाला 45, तो number is odd, क्योंकि 45 क्या है, odd है, उसके बाद हम इसी को फिर से run करते हैं, और हम देते 56, तो लिख रहा है, number is even, तो 56 क्या है, even है, तो इस तरीके से if statement और if else statement का आप utilize कर सकते है तो चलिए friend, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और आपको समझ में आ गया होगा, कि if statement कहां यूज करना है, और if else statement कहां यूज करना है, अगर समझ में आ गया अच्छा तरत है, तो like करें, share करें, और अभी भी कोई doubt है, तो comment करें, और अगर अभी तक आपने मेर चैनल को सबस्क्राइब नहीं करका, तो सबस्क्राइब कर लिया, और बगल में जो bell है, जरू क्लिक करें, जिससे मेरे जतने भी नए वीडियोज है, उनके notification आपको मिलता रहे, thank you and good bye